मुख्यमंत्री ashok gehlot ने एक बार फिर से हिंदुत्व के मुद्दे पर BJP की कार्यों पर सवाल उठाए हैं। Jaipur में मीडिया से बातचीत में ashok gehlot ने कहा कि BJP धर्म के नाम पर केवल मार्केटिंग का काम करती है। BJP केवल लोगों को बदनाम कर रही है। राजस्थान में आज जनता मूलभूत सुविधाओं के चलते बेहद खुश है। उन्होंने कहा कि राजस्थान 2030 तक विकसित राज्यों की श्रेणी में नंबर वन दिशा में आगे बढ़ रहा है। CM ashok gehlot ने सरकार की ओर से चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं का जिक्र करते हुए कहा, सरकार आज प्रदेशवासियों को महंगाई से राहत देने का काम कर रही है। प्रदेश भर में सात करोड़ से ज्यादा गारंटी कार्ड बांटे जा चुके हैं। वहीं सरकार की आठ दस स्कीम ऐसी हैं जो सिर्फ राजस्थान में ही शुरू हुई है और पूरे देश के अंदर चर्चा का विषय बना हुआ है। यही नहीं, अब जो अलग-अलग राज्य में मैनिफेस्टो बन रहे हैं उनका आधार राजस्थान की योजनाएं ही हैं। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा कि 2030 तक अगर राजस्थान का हर नागरिक सोच ले कि हमें आगे जाना है तो वह कई क्षेत्रों में आगे चला जाएगा। विपक्षी पार्टी वाले कहते हैं कि पैसा कहां से आएगा, उनको मैं जवाब दे चुका हूं। राजस्थान का इतना शानदार वित्तीय प्रबंधन है कि अब तो आर्टिकल भी आ रहे हैं कि राजस्थान का वित्तीय प्रबंधन शानदार है। अब प्रधानमंत्री ने जो अजमेर में आरोप लगाए थे उसका जवाब देने की आवश्यकता मुझे नहीं है, बल्कि देश के इकोनॉमिस्ट यह जवाब दे चुके हैं कि राजस्थान की गवर्नमेंट ने जो गवर्नेंस दी है, पांचों बजट हमने बिना टैक्स लगाए पेश किए हैं। हमारा वित्तीय प्रबंधन शानदार है। गहलोत ने कहा कि राजस्थान कई मामलों में तो इजरायल से भी आगे निकल गया है और स्वास्थ्य सेवाओं में देश में नंबर वन एक पर है। तो आपको क्या लगता है ashok gehlot के इस बयान से? आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए सिर्फ janhit times के साथ।